Hello friends, welcome to my channel Nursing Study. तो आज की वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं Nutrition का टॉपिक। तो काफ़ी व्यूवर्स ने ये क्वेश्चन किया था कि मैं कौन सी बुक फॉलो कर रही हूँ। तो आज मैं आपको बुक का फ्रंट पेज दिखा रही हूँ, Food and Nutrition, Shabnam Masih की बुक है ये। तो इसी में से मैं आपको नोट्स जो है आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो अगर आप इसे परचेज़ करना चाहें तो आप परचेज़ कर सकते हैं, अगर नहीं करना चाहते तो नोट्स आपको मेरी वीडियोस के थ्रू आपको मिल रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। तो आज का हमारा टॉपिक है Animal Food. तो प्रीवियस वीडियो में हम डिस्कस कर चुके हैं Nutritive Value, vegetable, fruits, legume, nuts and oil seeds. And आज होगा Animal Foods के किन किन Animal Foods के थ्रू हमें Nutritive Values मिलती हैं या फिर Nutrition मिलता है। Animal Food are consume vastly in many countries as these, यानी कि Animal Food जो है काफ़ी कंट्रीज़ में, बहुत सारी कंट्रीज़ में कंज्यूम किया जाता है। Provide most of the nutrient to the diet, यानी कि जो कि क्योंकि कंज्यूम किया जाता है क्योंकि इसमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो कि एक बैलेंस डाइट में उनको प्रोवाइड हो जाती हैं। एंड इसमें कुछ उन्होंने Animal Foods बताए हैं जिनके थ्रू इनको काफ़ी सारे न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं, जिसमें फर्स्ट है मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट, यानी कि जो मिल्क है या फिर मिल्क से बने प्रोडक्ट होते हैं लाइक कर्ड, पनीर और ये सारी चीज़ें क्या है, मिल्क से बनी होती हैं। And eggs, flesh food, fish, meat and poultry. तो ये सारे क्या है, Animal Foods हैं जिनमें Nutritive Value बहुत ज़्यादा होती है। और चलिए इन सभी को हम एक एक करके पढ़ते हैं। सबसे पहले आता है milk and milk product. Milk and its product are the common food commodity for the rich as well as poor, यानी कि जो मिल्क है ये हर एक कम्युनिटी जो है इसको यूज़ करती है, यानी कि हर एक पर्सन ईजिली इसको ले सकता है, चाहे वो रिच हो या फिर वो पुअर हो। The common source of obtaining milk are the cow, goat and buffaloes, यानी कि जो आ, हम जो मोस्टली जो यूज़ करते हैं मिल्क वो काउ का मिल्क होता है, गोट का होता है या फिर बफेलोज का मिल्क होता है। Out of this the cow milk is rich source of protein, लेकिन जो काउ का मिल्क होता है, जो गाय का दूध होता है, उसमें प्रोटीन की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। Milk is use in the different form such as the standardize milk, tone milk, homogenized milk and skimmed milk, यानी कि मिल्क भी क्या है डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म में मिलते हैं, जैसे कि स्टैंडर्डाइज मिल्क होता है, टोन्ड मिल्क होता है, यानी कि कुछ जो है नॉर्मल मिल्क होता है, कुछ को मोस्ट जो है उसमें से जो कीटाणु रहित करके दूध मिलता है, कुछ में क्रीम के साथ मिलता है। तो ये सारे क्या है अलग अलग मिल्क के फॉर्म होते हैं।
Standardise milk does not undergo any processing and it is consumed as such after boiling. तो स्टैंडर्डाइज मिल्क में क्या होता है कि ये किसी भी प्रोसेस के थ्रू नहीं जाता है, यानी कि इसमें जो है माइक्रो ऑर्गेनिज्म वगैरह वो सब किल नहीं किए जाते हैं। इसको जस्ट आप जो है डायरेक्ट काउ मिल्क से लेते हैं और उसको बॉईल करके आप कंज्यूम करते हैं। And skimmed milk is the type from which cream has been separated. और स्कीम्ड मिल्क में क्या होता है कि इस, इसमें जो क्रीम होती है उसको अलग कर दिया जाता है और फिर इस मिल्क को कंज्यूम किया जाता है। It is a low in the fat content and vitamin A. लेकिन और इसमें जब क्रीम निकाल दी जाती है तो इसमें क्या है, फैट की मात्रा भी कम हो जाती है और विटामिन ए की मात्रा भी कम हो जाती है। It can be used in the client at risk with hypertension and cardiovascular disease. और स्कीम्ड मिल्क जो है वो ऐसे पेशेंट को दी जाती है जिनको हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम होती है या फिर कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ के रिस्क ज़्यादा होते हैं। But this should be avoided in infant. और ये इन्फेंट जो छोटे बच्चे होते हैं, जो छः महीने के बच्चे होते हैं, उनको ये ज़्यादातर ऐसा स्कीम्ड मिल्क जो है दिया जाता है। Toned milk, it is addition to reconstituted skim milk to whole buffalo's milk. तो ये मिल्क हमें मिलता है बफेलो से मिल्क मिलता है हमें, और इसमें क्या है जो क्रीम की मात्रा होती है वो ज़्यादा होती है, यानी कि इसमें प्रोटीन की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन इसमें फैट कंटेन जो होता है वो कम होता है। Milk is an ideal food for infant and children and a good supplement food for adult. यानी कि ये हर एक एज के लिए मिल्क जो है हर एक एज के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है, एक बहुत ही अच्छा सप्लीमेंट माना गया है, चाहे वो बच्चा हो, बड़ा हो, बुज़ुर्ग हो या फिर अडल्ट हो, तो सभी के लिए एक ज़रूरी रिक्वायरमेंट होती है। It is a good source of calcium, riboflavin and protein. यानी कि इसमें कैल्शियम, राइबोफ्लेविन एंड प्रोटीन की मात्रा जो है वो बहुत अच्छी होती है, अच्छा सोर्स माना जाता है। It however lack ascorbic acid and iron, लेकिन इसमें एस्कॉर्बिक एसिड और आयरन की कमी होती है। Milk contain the lactose, galactose and glucose and milk sugar. यानी कि मिल्क में क्या है, लैक्टोज भी प्रेजेंट होता है, ग्लैक्टोज भी प्रेजेंट होता है और ग्लूकोज और मिल्क शुगर भी इसके अंदर मिल जाता है। It contain the protein called the casein, यानी कि इसके अंदर एक प्रोटीन पाया जाता है जिसे हम कैसीन भी बोलते हैं। Milk is an important compound of balance diet by the vegetarian diet. यानी कि मिल्क एक ऐसा कंपाउंड है जो कि बैलेंस डाइट में सम्मिलित है और ये वेजिटेरियन डाइट भी माना गया है। And it is must be made accessible to the vulnerable group, pregnant and lactating women and the children. और कुछ एक ग्रुप को उन्होंने बोला है कि जो मिल्क है वो ज़रूर दिया जाना चाहिए, जैसे कि प्रेग्नेंट वुमेन को या फिर लैक्टेटिंग वुमेन या फिर चिल्ड्रन। लैक्टेटिंग वुमेन मीन्स जो महिलाएँ अपने बच्चों को दूध पिलाती हैं, और चिल्ड्रंस को, इनको ये जो है दूध की मात्रा जो है एक निश्चित मात्रा में ज़रूर दिया जाना चाहिए। उसके बाद आता है मिल्क प्रोडक्ट कौन कौन से, यानी कि जो हमें मिल्क से मिलने वाले प्रोडक्ट हैं। इसमें आ जाता है कर्ड यानी कि दही। It is prepared by the fermentation of the milk by the lactic organism, यानी कि इसको हम कैसे बनाते हैं, फर्मेंटेशन करके इसको हम बनाते हैं। This is prepared at the home scale, यानी कि हर एक होम में बनाया जाता है। And nutritive value is similar that milk, और इसमें जो Nutritive Value होती है वो सेम मिल्क जैसी होती है। क्यों क्यों क्योंकि ये मिल्क से ही तो बना है। Then उसके बाद आता है cheese. It is excellent source of protein, calcium, fat, vitamin A but contain less vitamin B, यानी कि जो चीज़ होता है इसमें प्रोटीन की, कैल्शियम की, फैट की, विटामिन ई की मात्रा अच्छी होती है, लेकिन इसमें विटामिन बी जो है वो कम होता है। Fresh cheese rich source of protein, और जो फ्रेश चीज़ बना होता है वो उसमें प्रोटीन की मात्रा ज़्यादा होती है। Butter and ghee, it is prepared from milk, ये भी मिल्क से बनता है। It contain high fat content and vitamin A rich source, और ये क्या है, इसमें फैट की मात्रा ज़्यादा होती है और विटामिन ई का भी अच्छा सोर्स है। It is used in the various preparation like sweet and also use for the cooking purpose, यानी कि इसको जो है स्वीट्स बनाने में, यानी कि जो मिठाइयाँ बनती हैं उसमें यूज़ किया जाता है और कुकिंग पर्पस के लिए भी इसको यूज़ किया जाता है। उसके बाद आता है ice cream. This prepared of the milk is used for the dessert. It is rich source of, uh, fat, sugar and hence high calories. तो आइसक्रीम क्या है, ये भी मिल्क से बनती है और एक अच्छा डेजर्ट माना गया है और इसमें फैट, शुगर और हाई कैलोरी होती है। इसके बाद आता है इसमें ड्राइड मिल्क, यानी कि जो सूखा दूध होता है, पाउडर वाला दूध होता है। Sweetened condense milk and milk powder are some of the dry preparation of milk, यानी कि ये कंडेंस मिल्क भी इसको हम बोलते हैं या फिर मिल्क पाउडर भी बोलते हैं, और ये क्या है, ड्राई मिल्क को ड्राई करके इसका, इसको बनाया जाता है। तो ये देखिए इसका डायग्राम भी बनाया हुआ है, आप इसका डायग्राम भी बना सकते हैं। कर्ड का इन्होंने ऐसे थोड़ा सा ये ब्लैक एंड वाइट टाइप का डायग्राम है, तो जस्ट उन्होंने शो करने के लिए बनाया हुआ है कि बटर कैसा होगा, काउ मिल्क कैसा होगा, या फिर कर्ड को कैसे दिखाया गया है। उसके बाद आ जाता है egg. Egg are richer source of protein and other nutrients, यानी कि इसमें प्रोटीन जो है बहुत अधिक मात्रा में होता है एग्स में, एंड न्यूट्रिटेंट, न्यूट्रिएंट्स भी अच्छी मात्रा में होते हैं। Egg has a two part, egg के टू पार्ट होते हैं, होते हैं egg white and egg yolk, यानी कि इसमें टू पार्ट होते हैं, इसमें होता है, अ, वाइट और येलो करके, जिसको हम एग योल्क भी बोलते हैं। The former contain the albumin at its chief protein, whereas latter is a rich source of cholesterol, vitamin A and riboflavin, यानी कि इसमें, अ, कोलेस्ट्रॉल, विटामिन ए और राइबोफ्लेविन का जो है अच्छी सोर्स इसको माना गया है। आयरन एंड फॉस्फोरस भी अच्छी मात्रा में इसमें होता है। Raw egg, uh, white contain the anti nutritional factor avidin which bind itself with biotin and restricted its availability.
यानी कि एग का जो वाइट पोर्शन होता है उसके अंदर एंटी न्यूट्रिशनल फैक्टर प्रेजेंट होते हैं। Then on cooking this factor is destroyed, यानी कि कुकिंग के टाइम पर इस फैक्टर को ये जो फैक्टर होता है एंटी न्यूट्रिशनल होता है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है, यानी कि फिनिश हो जाता है। Egg must be available specially in the vulnerable group and it's and to the client with several wound and burn because being good source of protein it has healing process. यानी कि ये जो एग होता है ये कुछ एक पर्टिकुलर ग्रुप को जो है रिकमेंड किया जाता है, नेसेसरी रिकमेंड किया जाता है, जैसे कि बर्न हो गया हो किसी को या फिर कोई ज़ख्म हो या कहीं जल गया हो क्लाइंट। और इसमें क्या है, हीलिंग, इसको लेने से हीलिंग प्रोसेस जो है वो जल्दी होता है, यानी कि अगर पेशेंट को कहीं चोट लगी है तो उसका जो चोट वाली जगह है वो जल्दी भर जाती है। Egg protein are rich in the lysine and essential amino acid can be used as the supplement of the cereal and cow milk. यानी कि एग में क्या है, लेजिन एंड अमीनो एसिड की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है और जैसे कि काउ मिल्क में होता है वैसे ही ये भी काउ मिल्क की तरह ही होता है। इसके बाद आता है meat. The most commonly consumed meat is a goat, sheep, mutton, beef, यानी कि जो जो कि एक ह्यूमन कंज्यूम करता है उसमें गोट का मीट आ जाता है, यानी कि बकरी का मीट आ जाता है, शीप या फिर मटन या फिर बीफ, ये जो है कुछ एक सोर्सेज हैं मीट के जो कि एक ह्यूमन जो है अपने डाइट में लेता है। These are rich source of protein, vitamin B, यानी कि इसमें प्रोटीन की मात्रा और विटामिन बी की मात्रा बहुत अच्छी होती है। Iron and phosphorus but fairly good in the calcium, यानी कि आयरन फॉस्फोरस भी होता है लेकिन इसमें कैल्शियम की मात्रा भी अच्छी होती है। It is rich in the lysine content, hence forms exchange list for cereals, यानी कि जैसे कि सीरियल्स में जितनी प्रोटीन की मात्रा होती है वैसे ही इसके अंदर भी मात्रा होती है। A striking feature feature is that this is a good source of vitamin B twelve, यानी कि जो इसका इम्पोर्टेंट फैक्टर है वो क्या है कि इसमें विटामिन बी की मात्रा बहुत अच्छी होती है। Which plant food are lacking, some of the organ meats are also good in their nutritive value of vitamin B, but in some disorder like the rheumatoid arthritis and gout these can be harmful. यानी कि अगर कुछ एनिमल्स को कुछ प्रॉब्लम है और वो यानी कि कुछ डिजीज़ है एनिमल्स को, और उस एनिमल को अगर कोई पर्सन या कोई ह्यूमन उसे कंज्यूम करता है तो वो उसके लिए हार्मफुल हो सकते हैं। उसके बाद आता है fish. Fish is a rich source of calcium, it contain the omega three, यानी कि एक अच्छा कैल्शियम का सोर्स होता है। इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं which is known known to be the protective against the cardiovascular disease, यानी कि ये जो है बेसिकली उन पेशेंट्स को भी काफ़ी दिया जाता है जिनको कार्डियोवास्कुलर यानी कि हार्ट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम होती है। तो large fish contain the more meat content and therefore the good source of iron and phosphorus but fair source of calcium, यानी कि आयरन फॉस्फोरस तो होता ही है इसमें अच्छी मात्रा में, लेकिन इसमें कैल्शियम की मात्रा भी बहुत अच्छी होती है। Small fish with bone fulfil his deficiency, यानी कि स्मॉल फिश जो होती है उसमें बोन्स भी होती हैं और अच्छी डिफिशियंसी होती है। It is a good source of protein and superior to meat where is equalising its nutrient value of the milk, यानी कि इसमें जो जैसे कि मिल्क में जितने प्रोटीन्स और न्यूट्रिएंट्स होते हैं वैसे ही इसमें भी सिमिलर वैसे ही होता है और इसमें क्या है प्रोटीन की मात्रा अच्छी होती है। Fish liver is a rich in vitamin A D E, यानी कि जो फिश का जो लीवर होता है उसमें विटामिन की विटामिन ए डी और ई अच्छी मात्रा में होता है। It should be stored at the cool temperature during the transport, और जब इसको ट्रांसपोर्ट किया जाता है एक जगह से दूसरी जगह पर तो इसे कूल प्लेस में यानी कि फ्रीजर टाइप जगह पर रखकर इसको स्टोर किया जाता है या फिर ट्रांसपोर्ट किया जाता है। उसके बाद आता है poultry. Poultry is widely consumed in dressed form and pre cooked form, यानी कि पोल्ट्री क्या होता है कि इसको प्री प्री कुक करके रखा जाता है, यानी कि इसको पूरा पकाया नहीं जाता है, तो आधा कच्चा होता है आधा पक्का, कुछ इस टाइप के फॉर्म में इसको रखा जाता है। And it is rich in vitamin B content, it is in the dressed form, यानी कि इसको ड्रेस फॉर्म में लिया जाता है और इसमें विटामिन बी की मात्रा ज़्यादा होती है। Whereas cooking reduce this amount, और जब इसको कुकिंग किया जाता है तो इसकी जो अमाउंट होता है वो कम हो जाता है, यानी कि विटामिन बी का अमाउंट जो है कम हो जाता है। It can pre cooked poultry also the vitamin B content is low, और इसमें जो प्री कुक्ड पोल्ट्री होती है उसमें विटामिन बी की मात्रा भी कम हो जाती है। Other nutrient are also lost due to the high sterilization temperature, और और भी इसमें जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं स्टेरिलाइजेशन प्रोसेस के दौरान इसमें वो भी कम हो जाते हैं। It is also contain a good amount of protein, और इसमें भी प्रोटीन की मात्रा अच्छी होती है। इसके बाद आता है sugar and jaggery. Jaggery means गुड़ या चीनी और गुड़। Sugar is grown in the large extent of India, यानी कि काफ़ी इंडिया की काफ़ी सारी जगहों पर शुगर की पैदावार की जाती है। Jaggery is the precursor in the sugar preparation, यानी कि जो जैगरी है यानी कि जो गुड़ है ये शुगर जब बनाई जाती है उसी के दौरान हमें ये मिलता है। These are the sweetening agent in many beverages and also use to increase the palatability of food, यानी कि ये काफ़ी सारे बेवरेजेस में यूज़ किया जाता है और एक तरह का ये क्या है, ये किसी भी फूड की पेटेबिलिटी को अच्छा बनाता है। These are the good source of energy, और इसमें एनर्जी की मात्रा बहुत अच्छी होती है। Jaggery contain the enough carbohydrates and to some extent iron, यानी कि इसमें कार्बो जो जैगरी होती है उसमें कार्बोहाइड्रेट्स भी अच्छा होता है और आयरन की मात्रा भी अच्छी होती है। It is used in the forming very sweet preparation. Sugar is available in the form of Table sugar and other form in the brown granulated sugar in preparation from the molasses यानी कि जो Sugar है उसको ज़्यादातर स्वीट्स बनाने में, यानी कि जो मिठाइयाँ बनाई जाती हैं उसमें ज़्यादा यूज़ किया जाता है। और ये ब्राउन Sugar की फॉर्म में भी आता है और अलग अलग जो है डिशेज़ इससे बनाई जाती हैं। Invert sugar which is hydro hydrolysed form of sugar it is use for the commercial purpose in syrup confectionery canning preparation baking and beverages यानी कि जो इन्वर्ट Sugar होती है, जिस जो कि हाइड्रोलाइज्ड फॉर्म में होती है, उसमें सिरप बनाने में या फिर कन्फेक्शनरी में या फिर कैनिंग में या फिर बेकिंग या फिर बेवरेजेस बनाने में इसका ज़्यादा यूज़ किया जाता है। Sugar is powder form is again use in the preparation of sweet यानी कि Sugar का जो है उसको पाउडर फॉर्म में भी बनाया जाता है, जो कि स्वीट्स बनाने में अच्छी हेल्प करता है या फिर उसको स्वीट्स में भी यूज़ किया जाता है। तो Sugar में इतना ही काफ़ी होगा। इसके बाद आता है fats and oils. Fat and oils are vastly use for the cooking purpose यानी कि जो Fats और ऑयल्स होते हैं ये ज़्यादातर कुकिंग के लिए यूज़ किए जाते हैं, यानी कि जो हम खाना बनाते हैं उसमें ज़्यादा यूज़ किया जाता है। This liberty one calorie of energy being the concentrate source of energy यानी कि इसमें जो सोर्स ऑफ एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है। This are also good source of vitamin B and sorry A and E यानी कि इसमें विटामिन ए और ई की मात्रा अच्छी होती है। Fat and oil are classified depending upon the source of extraction. These are the animal oil which are mainly in the saturated form, whereas vegetable oil are in the polyunsaturated form यानी कि जो एनिमल से हमें जो ऑयल मिलते हैं वो क्या है सैचुरेटेड होते हैं और जो हम वेजिटेबल से ऑयल्स लेते हैं वो क्या है पॉलीसैचुरेटेड फॉर्म में मिलते हैं। The form solidified at the lower temperature and liquefied at the higher temperature यानी कि जो सॉलिडिफाई होता है यानी कि जो कह लीजिए जो जमा हुआ होता है उसे हम क्या है लो टेम्परेचर पर रखते हैं और जो पिघला होता है लिक्विड फॉर्म में होता है उसको हम हाई टेम्परेचर पर रखते हैं। Where is the later remaining liquid are at the all temperature और जो uh, अलग इससे अलावा अगर और कोई ऑयल या फिर Fats होते हैं उनको हम नॉर्मल टेम्परेचर पर रखते हैं। उसके बाद आ जाता है visible fats which are commonly used are the ghee, butter, vegetable oil, nut oil यानी कि जो कॉमनली हम यूज़ करते हैं उसमें घी आ जाता है, बटर आ जाता है, वेजिटेबल ऑयल आ जाते हैं, नट्स आ जाते हैं, सोयाबीन, सनफ्लावर, मस्टर्ड ऑयल, ये क्या है हमारे रूटीन कुकिंग में यूज़ होने वाले ऑयल्स हैं। Total calorie from visible fat should be up to twenty percent और इसमें कैलोरी कितनी है, ट्वेंटी परसेंट कैलोरीज इसमें होती है। The oil which is contain the higher amount of PUFA, P U F A PUFA यानी यानी कि पॉली अनसेचुरेटेड फैट एसिड होते हैं, यानी कि इनमें higher amount of polysaturated fat acids होते हैं। Poses less risk of cardiovascular disorder, जिनकी वजह से कार्डियोवास्कुलर डिसऑर्डर्स नहीं होते हैं, यानी कि रिस्क इसका जो है कम हो जाता है। These are also good source of vitamin E and essential fatty acid, यानी कि इसमें जो विटामिन ई की मात्रा है वो अच्छी होती है और सैचुरेटेड फैट लाइक द वनस्पति provide the more vitamin E than the essential fatty acid, यानी कि जो इसमें जो वनस्पति होता है, यानी कि सैचुरेटेड फैट के अंदर जो वनस्पति होता है वो क्या है, विटामिन ई प्रोवाइड कराता है जो कि एसेंशियल फैटी एसिड होता है। सो गाइज आज की वीडियो में इतना ही हम कवर करेंगे। आई होप आपको अभी तक का ये सारे टॉपिक अच्छे से समझ आ गए होंगे। अगर कोई डाउट हो आपको, इसमें कुछ समझ नहीं आया हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, तो मैं आपका डाउट क्लियर करने की पूरी कोशिश करूँगी। एंड इसमें इस जो यूनिट है हमारी सेकेंड यूनिट, इसमें हमारा एक टॉपिक और रह जाएगा, मिससेलनियस फूड, यानी कि जो टी कॉफ़ीज़ होते हैं उनमें हमें क्या क्या Nutritive Values मिलती हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। इसके बाद हमारी यूनिट कंप्लीट हो जाएगा, फिर हम थर्ड यूनिट स्टार्ट करेंगे। तो आई होप आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा। सो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you for watching guys.